हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आप लोग निरंतर लगातार तैयारी में बने हुए हैं, लेकिन वैकेंसी आने का नाम ही नहीं ले रही है। सरकार वैकेंसी के ऊपर कुंडली मार के बैठी हुई है, रोजगार देने का मन ही नहीं है। अगर कोई वैकेंसी निकाल भी दी जाती है तो या तो वो स्कैम का शिकार बन जाती है या फिर उसे ऐसे स्टे कर दिया जाता है। शुरुआत में तो फुर्ती दिखाई जाती है थोड़े समय के लिए, लेकिन उसके बाद बिल्कुल उसे ऐसे मतलब जू की तरह रेंगा दिया जाता है, है ना। आप लोग बहुत लंबे अरसे से, लगभग पाँच साल के लंबे पीरियड से इस वैकेंसी का आप लोग इंतजार कर रहे हैं। ना जाने कितने कैंडिडेट लाखों की संख्या में ओवरेज हो गए, जिनका सपना था UP POLICE में कांस्टेबल बनने का, सिपाही बनने का, उनका सपना सपना ही रह गया, है ना। शायद अब वो सपना उनका इस जन्म में पूरा ना हो, क्योंकि कुछ कंडीशंस यहाँ पे ऐसी बनती हैं उत्तर प्रदेश राज्य में कि जो अदर स्टेट में नहीं है। यहाँ जनरल कैंडिडेट 18 से 22 पे ही बूढ़ा हो जाता है, जबकि अदर स्टेट 18 से 25 तक मौका दे देता है। लेकिन ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश जहां जनरल कैंडिडेट 18 से 22 खत्म, चार साल में ही वैकेंसी आए ना आए, जनरल कैंडिडेट की आयु खत्म हो गई जी। तो कहने का मतलब यह है कि आप लोगों की वैकेंसी कब तक आने की उम्मीद है, उम्र में, एज में रिलैक्सेशन की कोई बात, तो देखिए मैं सारी चीजें आप लोगों की यहां पर क्लियर करने के लिए आया हूं। स्पष्ट बता देता हूं, रुपया पैसा कमाना मेरी इस वीडियो का कोई उद्देश्य नहीं है। आप लोगों के जो भी डाउट्स थे उनके रिगार्डिंग ये वीडियो मैंने आप लोगों को बना के दी है। जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं, क्या वो सुरक्षित तैयारी है या फिर उसमें कुछ इंक्रीमेंट आप लोगों को करने की जरूरत है, तो पूरी मदद आप लोगों की इस वीडियो के जरिए की जाएगी। तो अगर आपने इस वीडियो को शुरू कर दिया है देखना, तो अंत तक देखिएगा। एक एक सवाल आप लोगों का यहाँ पे पुट किया गया है और आप लोगों का बिल्कुल सटीक जवाब आप लोगों को दिया जाएगा, ठीक है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक शेयर इस चैनल की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा सहायक हो सकता है। आप लोगों के लिए काम करने का तहे दिल से और आजीवन थोड़ा सा जो मन है आपकी सेवा करने का, वो मान के चलिएगा कि भाई बहुत ही ज़्यादा है। देखिए, मैं आप लोगों के कुछ डाउट्स लेकर आया हूं और ये मैंने कमेंट सेक्शन से उठाए हैं डाउट्स। देखिए, हाल ही में आप लोगों को पता होगा कि आप में से कुछ कैंडिडेट जो UP POLICE की तैयारी कर रहे हैं वो एसएससी जीडी के एग्जाम 2022 में बैठे होंगे। एसएससी जीडी एग्जाम 2022। अब यहां जो CUT OFF रिलीज की गई है वो पहली CUT OFF ही लगभग 77% पे रिलीज की गई है। 77% पे, यानी 77% पे फिजिकल के लिए बुलाया गया कैंडिडेट को।
तो मैं इसलिए इस चीज को UP POLICE से जोड़ना चाह रहा हूं कि कंप्टीशन का स्तर यहां बहुत ज्यादा है एसएससी में, तो आपके लिए भी कम कंप्टीशन नहीं है भाई। आपके लिए 77% जीडी में, जबकि पोस्ट की संख्या 50,000, आवेदन करने वालों की संख्या लगभग 50,000 है ना, और एग्जाम में बैठने वालों की संख्या लगभग 35 लाख। CUT OFF कहां गई है? तो कहने का मतलब अब यह है कि जो अब आप लोग UP POLICE की तैयारी कर रहे हो ना, साल 2018 को भूल जाओ कि साल 2018 में क्या था या फिर साल 2019 में क्या था, ये साल चले गए हैं, जो चीज बीत गई है उस पर हमें विचार करने की जरूरत नहीं है। अब जो आगे आएगी विचार करना और सोचना हमारा उस पर बनता है। देखिए सबसे पहला मैंने यहां क्वेश्चन आप लोगों का रखा है, आपने पूछा कि आवेदन कब। देखिए अभी भी आप लोगों की कंपनी का चयन नहीं हुआ है। अप्रैल के लिए बोला था कि अप्रैल में निविदा डाली जाएगी, कंपनी के चयन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो इस पे मैं आप लोगों को बता के जा रहा हूं, अभी कोई कंपनी के चयन की प्रक्रिया फिलहाल के दौर में स्टार्ट नहीं हुई है और सरकार इस पे पूरी तरीके से कुंडली मार के बैठी हुई है। लेकिन अभी सरकार का कोई मन भी नहीं है इस भर्ती को देने का, मैं स्पष्ट आप लोगों को बता के चल रहा हूं। फिर भी आवेदन की जो डेट है ये मैं आप लोगों को बता के चल रहा हूं कि ये हो सकती है जून, यानी कि जून और जुलाई, ये आवेदन की डेट और ये आवेदन के महीने हो सकते हैं, मे बी शत प्रतिशत नहीं कहूंगा, ये हो सकते हैं बिल्कुल। अच्छा, परीक्षा की डेट मैं आप लोगों को बता के चलता हूं, आवेदन आप लोगों के जून जुलाई में शुरू हो सकते हैं और जो एग्जाम है वो आप लोगों का इस साल कवर करा लिया जाएगा जहां तक है, और ये डेट बनती है अक्टूबर नवंबर के एग्जाम की, यानी आप लोगों का एग्जाम अक्टूबर नवंबर में कराया जा सकता है। क्या पैटर्न चेंज हो सकता है? तो बिल्कुल परीक्षा का पैटर्न चेंज हो सकता है, पूरी संभावना है पैटर्न बदलने की, लेकिन जब तक कोई ऑफिशियल नहीं आ जाता तब तक आप लोग पुराना ही पैटर्न फॉलो करेंगे, याद रखो। तीसरा मैंने यहां पे लिखा है पद, तो देखिए क्या पदों की संख्या में कुछ इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल सकता है या फिर घट सकती है? तो देखिए मुझे नहीं लगता कि घटेंगी, बढ़ सकती है पोस्ट, क्योंकि ऐलान ये किया गया है कि पैंतीस हजार सात सौ सत्तावन भर्ती ये लोग निकालेंगे आप लोगों के लिए, पैंतीस हजार सात सौ सत्तावन, इसमें प्लस हो सकती है, माइनस होने के चांस बहुत कम है। इसमें हो सकता है कि 5000 प्लस हो जाए, 4000 प्लस हो जाए, और हो सकती है बिल्कुल प्लस। अच्छा, आयु की बात करूं तो देखिए 18 से 22 आपकी जो एज है वो काउंट की जाती है। अगर इसमें मैं रिलैक्सेशन की बात करूं तो सरकार का देखिए फिलहाल के दौर में मन तो रिलैक्सेशन देने का है नहीं, लेकिन according to the general candidate 18 से 22 यदि हम देखें तो लास्ट टाइम जो आप लोगों की एज काउंट हुई थी वो 2018 में हुई थी, 1 जुलाई 2018 को, और अब जो आपकी काउंट होगी वो 2023 में काउंट होगी 1 जुलाई 2023 को। तो ये पांच साल का अंतराल आप लोगों का हो गया। वैकेंसी के लिए मिलते हैं चार साल और वैकेंसी का अंतराल हो गया पांच साल, यानी भर्ती के लिए जनरल कैंडिडेट को चार साल मिलते हैं, लेकिन यहां अंतराल पांच साल हो गया। तो ये स्पष्ट इशारा करता है कि एक साल की छूट तो प्रॉपर मिलेगी मिलेगी। अगर आप लोगों में दम है और आप लोग कुछ कर सकते हैं तो ये छूट आप लोगों की तीन साल तक हो सकती है, क्योंकि सभी में मिला है। इसका मैं आप लोगों को प्रूफ भी दिखाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो मेरी इसी पे रहेगी कि आप लोगों को किस किस जगह जो छूट का प्रावधान है वो किया गया है कोविड नाइनटीन की वजह से। यहां तक कि एसएससी जीडी जिसका हाल ही में रिजल्ट रिलीज किया गया है, इसमें भी बच्चों को तीन साल की छूट दी गई, अठारह से तेईस की जगह अठारह से छब्बीस एज इसमें काउंट की गई थी। अगर आप लोगों के अंदर दम है, नेताओं से जैक जुगाड़ सिफारिश है, तो बिल्कुल आप लोग यूज करिए और उसका फायदा आप लोग ले सकते हैं। कंप्टीशन कितना, तो देखिए कंप्टीशन की मैं बात करूं तो कंप्टीशन का स्तर बहुत ही बड़े लेवल का है। अगर मैं वहीं CUT OFF की बात करूं तो अब की बार आप लोग ये मत सोच के चलिएगा कि आप लोगों का सिलेक्शन दो सौ पे होगा, होने के लिए हो जाए आपका सिलेक्शन दो सौ पे, लेकिन आप लोग ये चीज अपने दिमाग में लेके मत चलिएगा। आप लोग तैयारी करिएगा लगभग दो सौ चालीस के आसपास, दो सौ पचास के आसपास की। आप लोगों का स्कोर दो सौ चालीस के आसपास बैठना चाहिए, चाहे आप लोग किसी भी कैटेगरी से बिलोंग क्यों ना करते हो। दो सौ हर हाल में क्रॉस आप लोगों को करना ही करना, ये आप लोग मान के चलिएगा, क्योंकि कंप्टीशन का स्तर अब साल दो हज़ार अठारह नहीं है कि लास्ट मेरिट एक सौ इक्यानवे पे आप लोगों का नंबर आ जाएगा उनचास पांच सौ अड़सठ, वो बात गई, वो समय कुछ और था, वो दौर कुछ और था, आज दौर कुछ और है। तो दौर के हिसाब से और समय के हिसाब से सारा कुछ होता है भाई, स्पष्ट बता रहा हूं। तो CUT OFF का इशारा मैंने आप लोगों को दे दिया, लगभग यहां के करीब ठहरेगी, दो सौ तीस होने के लिए कम हो सकती है, बिल्कुल कम हो सकती है, लेकिन आपकी तैयारी यहां होनी चाहिए। आपको यह मान के चलना चाहिए कि यहां CUT OFF ठहरेगी, क्योंकि जीडी में आप लोग देख लीजिए और यहां आप लोग देख लीजिए, ठीक है ना। अगर मैं सत्तर प्रतिशत भी आप लोगों को CUT OFF बताता हूं, सत्तर परसेंट भी, तो भी दो सौ दस नंबर आप लोग के बैठ रहे हैं। सत्तर प्रतिशत जनरल कैंडिडेट और सत्तर से कम नहीं जाएगी, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है ना, दिमाग में रखिएगा। तैयारी कैसे करें, तो देखिए इसके लिए आप लोग से बेटर कोई नहीं जानता है कि आप लोगों को तैयारी कैसे करनी है। आप लोगों को जो उचित लगे भाई मैं इस तरीके से मैनेज कर सकता हूं इन चीज़ों को, तो अपने लिए आसान बनाइए। हिंदी की तैयारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से निःशुल्क कराई जा रही है और इसके साथ में रीजनिंग की तैयारी आप लोगों को निःशुल्क करवाएंगे, तो आप लोग हिंदी रीजनिंग हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ सकते हैं। मैथ और जी के जी एस आप लोगों को जहां से पढ़ना है वहां से आप लोग पढ़िए, डजेंट मैटर।
तो कंपटीशन बहुत हाई रहेगा। इसलिए मैं आप लोगों को बताने के लिए आया था कि जीडी में जो मेरिट गई है ना, वो इशारा करती है UP POLICE में कि UP POLICE भी अपर लेवल की ओर इशारा हो रहा है, CUT OFF वहां भी कम नहीं जाने वाली, क्योंकि कंप्टीशन अब पहले की तुलना में बहुत हाई हो गया है। हर बच्चा जो है वो मतलब इसमें आप लोग एक चीज और जोड़ लीजिए, इसमें आप लोग को एक चीज और मैं लिखवा रहा हूं, ये वाला भी जुगाड़ है ना, ये वाला भी जुगाड़, ये जुगाड़ से भी लगभग 20% पद भर जाते हैं वैकेंसी में, है ना। आजकल के नेता या मंत्री होते, मतलब मंत्री वगैरह से ऐसी जैक सिफारिश होती है, वो करवा देते हैं काम को, ठीक है ना भैया। तो लगभग 20% तो आप लोग वैकेंसी का मान के चलिए कि जुगाड़ से या फिर अकल कैसे भी हो जाएंगे तुक्का वुक्का से, लेकिन 80% वैकेंसी सेफ बची हुई है जो आपकी मेहनत से होगी, ठीक है ना। तो जो आप लोगों को मेहनत से अपना इसमें लेना है, तो आप लोग हल्के में मत लीजिएगा UP POLICE को कि जी मैं तो UP POLICE न्यू निकाल दूंगा, यूं नहीं निकलेगी अब की बार। ये टारगेट मान के चलिएगा 230 का अपना कि यहां होगा काम 35, ठीक है ना भैया। चलो, और मैं आप लोगों को समय समय पे अपडेट देता रहूंगा। फिलहाल मैंने आवेदन के बारे में बता दिया, एग्जाम के बारे में बता दिया, है ना। ये संभावित है तिथियां, है ना, आगे पीछे भी हो सकती है कि भाई आप लोग पकड़ के बैठ जाओ कि जी ये बताई थी आपने तो और इस पे तो हुआ नहीं, है ना। ये आगे पीछे भी हो सकते हैं, लेकिन कंप्टीशन कम नहीं होगा। यहीं आप लोगों को अपनी तैयारी को लेके जाना है। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।